Hey guys welcome back to my YouTube channel. So करते हैं आप सबका अपनी चैनल में दोबारा वेलकम. तो यहाँ गाइस आपके लिए इंपॉर्टेंट अपडेट लेके आए हम आज। जो अपडेट रहेगा वो रहेगा रिगार्डिंग the CRED application, जो जिसमें आप CREDIT CARD बिल वगैरह जो वो भी आपकी पेंडिंग बिल होती है वहाँ पे आपको पेमेंट करना पड़ता है। आपको CRED application में उसके रिगार्डिंग आपको CASHBACK प्लस बोनस भी मिल जाता है अगर आप क्रेडिट ऐप CRED application के थ्रू अपना CREDIT CARD बिल पेमेंट करते हैं। तो आज एक ऑफ़र चल रही है, वहाँ पे आपको अपना CREDIT CARD Secure करना पड़ेगा। मतलब आपका जो CREDIT CARD डिटेल्स वहाँ पे होती है उसको Secure करने के लिए as per RBI guidelines, तो वहाँ पे अगर आप Secure करोगे आपको दो रुपये का पेमेंट करना पड़ेगा। उसके बाद आपको वन थाउजेंड तक CASHBACK मिल सकता है। आज हम लाइव प्रूव करके दिखाएंगे आपके सामने। हम यहाँ पे अपने को अपने कार्ड को वहाँ पे Secure करेंगे, देखते हैं हमें कितना ऑफ़र मिल जाता है, कितना CASHBACK मिलेगा। तो क्या सबसे पहले रिक्वेस्ट करें, अगर हमारे चैनल पे ना आया तो ये हमारी चैनल है, आप देख सकते हैं क्रोम कॉम्पिटिशन चैनल चैलेंजर नाम है हमारे चैनल का। तो हमारे चैनल को गाइस ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे ज़रूर यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा गाइस। जो हमारी चैनल है तो आप इसको ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा गाइस। तो गाइस यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा आपको क्या करना है। आपको सीधे कुछ नहीं करना है, बस आपको यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको हमारे चैनल पे जाना है और चैनल पे आपको सब्सक्राइब कर देना है और कुछ नहीं करना है।
इंटरफेस पे ही काम करेंगे और।
आप देख सकते हैं हमारी चैनल यहाँ पे है, मैंने आपको दिखाया है प्रॉपरली। चलो गाइस मैं डायरेक्टली आपको अपनी CRED application पे लेके चलता हूँ, जहाँ पे आपको मैं ये प्रॉपरली क्लियरली दिखाऊंगा कि ऑफ़र कहाँ पे चल रही है। तो गाइस ये है CRED application, जो हमारा CREDIT CARD यहाँ पे बिल पेमेंट, चाहे हमारे पास कोई भी जहाँ पे बिल पेमेंट करना हो, इलेक्ट्रिसिटी बिल करना हो या टेलीफोन या लैंडलाइन बिल, या जो भी आपकी लैंडलाइन बिल वगैरह जो भी आप यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। ये देखिए हमारा इंटरफेस यहाँ पे दिख रहा है, सब कुछ आपको दिख रहा होगा। ये मेरा नेम वगैरह है, यहाँ पे प्रोफाइल पिक दिख रही है, यहाँ पे मेरे लैंडलाइन बिल वगैरह का पेमेंट पेंडिंग है वो भी दिख रहा है। उसके अलावा CREDIT CARD बिल पेमेंट भी यहाँ पे दिख जाएगा आप अगर आप प्रॉपरली यहाँ पे सर्च करोगे। तो गाइस यहाँ पे एक क्लेम आई है, आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑफर हमारे पास अवेलेबल है। वो ऑफर यहाँ पे क्या अवेलेबल है ये देख सकते हैं आप। You can earn up to one thousand if cashback, आपको CASHBACK मिल जाएगा वन थाउजेंड तक। अगर आप क्या करना है, आपको काम करना है, आपको Secure करना है your secure your card to claim, या आपको SECURE CREDIT CARD यहाँ पे Secure करना है। यहाँ पे क्लेम नाउ पे हम क्लिक करेंगे, यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन आ जाएगा। ये क्लेम नाउ पे आप क्लिक करेंगे तो मैं क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं आपको दो रुपये का पेमेंट करना है गाइस, और कुछ नहीं करना है। जो भी आपका कार्ड है उसके आपको दो रुपये पेमेंट करना है। ये दो रुपये का पेमेंट आप करेंगे, ये आपको रिफ़ंड हो जाएगा। उसके बाद आपको वन थाउजेंड तक यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं वन थाउजेंड तक आपको CASHBACK मिल सकता है। हम देख सकते हैं हमारा लक क्या रहेगा, हमें कितना CASHBACK मिलेगा। हम यहाँ पे करने वाले हैं दो रुपये का पेमेंट, यहाँ पे हम कर रहे हैं यहाँ पे क्लिक गाइस।
पे नाउ पे क्लिक करेंगे गाइस, पे नाउ पे क्लिक करते हैं। चलो गाइस यहाँ पे हमें एक्सपायरी डेट देना पड़ेगा और यहाँ पे सी we number देना पड़ेगा, उसके बाद ही हम प्रोसीड कर पाएंगे गाइस। तो गाइस यहाँ यहाँ पे हमने सारी डिटेल फिल कर लिए हैं। यहाँ पे एक्सपायरी डेट और यहाँ पे सी we number आपको फिल करना है, उसके बाद आपको प्रोसीड करना है, पे पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको RBI की गाइडलाइन यहाँ पे प्रॉपरली दिख जाएगी। ये सिक्योर कार्ड करने का फंडा ये होता है कि सिक्योरली को मतलब होता है सेव your, आपको अकॉर्डिंगली यहाँ पे एज़ पर गाइडलाइन आपका सेफ रहेगा। यहाँ पे आपके सीमलेस पेमेंट मिल जाएगा आपको। यहाँ पे आपके कार्ड के साथ कोई फ्रॉड वगैरह यहाँ कोई भी नहीं होगा। यहाँ पे यहाँ पे आपको प्रॉपरली सब कुछ मिल जाएगा। यहाँ पे आपका कार्ड सिक्योर हो जाएगा गाइस। तो गाइस यहाँ पे टोकन RBI की Guidelines आई थी। तो RBI Guidelines क्या आ रही थी कि आपको अपना कार्ड किसी हाल में भी सिक्योर करना है, क्यों करना है, इसका क्या फंडा रहेगा, क्या प्रोसीजर रहेगा, वो मैं आपको यहाँ पे समझाने जा रहा हूँ। यहाँ पे सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको जानना है tokenization kya hai, जो RBI Guidelines के अकॉर्डिंग एक न्यू प्रोसीजर यहाँ पे आपको एक जो आपके कार्ड पे वो यहाँ पे फिजिकल यहाँ पे डेटा दिया होता है, कार्ड नंबर होता है, एक्सपायरी डेट होता है, सी we number होता है, वो सब आपको जब भी आप कोई पेमेंट करते हैं तब आपको फिल करना पड़ता है। बट यहाँ पे tokenization का एक मेथड आया है जिसमें आपको एक वर्चुअल टोकन यहाँ पे आपके ट्रांजैक्शन के लिए यहाँ पे क्रिएट कर दिया जाएगा। जब भी आप कोई ट्रांजैक्शन करोगे तो वहाँ पे आपको एक वर्चुअल यहाँ पे आइडेंटिटी का एक टोकन क्रिएट किया जाएगा। जो कोटम ये जो ये टोकन होता है ये रैंडमली चेंज होता रहे, कुछ चेंज होता रहे रहेगा कि विद इन सेकंड्स ये चेंज होता रहेगा। एक सेकंड या पाँच सेकंड्स के बाद ये टोकन चेंज होता रहेगा, जिससे ये पता चल जाएगा आपको सिर्फ ये tokenization यूज़ करना है, ये टोकन यूज़ करना है आपको यहाँ पे अपनी ट्रांजैक्शन के लिए। तो इन टोकन्स में कोई भी आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन इंक्लूड नहीं होती है, ये सिस्टम जनरेटेड यहाँ पे टोकन्स होते हैं। इनको टोकन को यूज़ करके आप कोई भी पेमेंट कर सकते हैं। ये सिक्योर मेथड होता है, ये परमानेंट में टोकन नहीं होता है, ये चेंज रहता है, विद इन सेकंड्स ये चेंज होता रहता है, जिससे आपका Credit card का पेमेंट सिक्योर रहता है, कोई फ्रॉड होने का कोई चांस नहीं रहता है गाइस। तो उसके बाद tokenization के दूसरा क्वेश्चन रहेगा, वेयर will this token, तो ये टोकन आप कहाँ पे यूज़ करने का कर सकते हो गाइस। तो यहाँ पे ये क्लियरली बता रहा है ये टोकन जनरेट करने का एक ही फंडा है, आप जो भी पेमेंट कर रहे हैं तो आपको कार्ड डिटेल्स फिल नहीं करनी पड़ेगी, बट को आपको ये टोकन वहाँ पे यूज़ कर देना है, बस आपका पेमेंट हो जाएगा गाइस, और कोई फंडा नहीं रहेगा इसका। Where are my card details, ये मेरी कार्ड डिटेल्स कहाँ पे सेव होने जा रहे हैं, अगर मैं tokenization करूँगा तो क्या होने जा रहा है। तो यहाँ पे गाइस ये क्लियरली बताया जा रहा है आपका कार्ड डिटेल कहीं पे भी सेव नहीं होने जा रही है, कहीं किसी जगह भी सेव नहीं रहेगी, ये फिजिक वर्चुअली यहाँ पे रैंडमली चेंज होता जाएगा आपका कार्ड, यहाँ पे टोकन जो रिफ़्रेश होता जाएगा तो आपका कार्ड की आइडेंटिटी है वो कंटिन्यूसली प्रोटेक्ट होती जाएगी, जो कि आपके पास पेमेंट कर रहे हैं, जिस इंटरमीडिएटरी के साथ आप कर रहे हैं उसके थ्रू ये पेमेंट का आपका सिक्योर हो जाएगा, आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। उसके अलावा अनदर इंपॉर्टेंट है यहाँ पे वो who will be able to access my card details, आपकी कार्ड डिटेल कौन एक्सेस कर सकता है। आपकी कार्ड डिटेल सिर्फ आपका यहाँ पे बैंकिंग अथॉरिटी, चाहे H D F C S B I का Credit card हो या आई सी आई सी आई का हो और आपका जो वीज़ा पेमेंट करना है, AMEX का पेमेंट करना है, MASTER CARD का कोई फंडा होगा, आपका जो भी CREDIT CARD जिस टाइप का भी मर्चेंट होगा उसको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा और आपकी बैंक प्रोवाइडर्स को आपकी इन्फॉर्मेशन कार्ड की इन्फॉर्मेशन रहेगी और किसी को नहीं रहेगा गाइस। उसके बाद what happen if I don't monetize that card, if I don't tokenize my card, अगर मैं टोकनाइज नहीं करता हूँ तो मेरे साथ क्या हो सकता है? तो कुछ नहीं हो सकता है गाइस। यहाँ पे यहाँ पे क्लियरली यहाँ पे गाइडलाइंस में बताया गया है गाइस। यहाँ पे हमारे साथ जे RBI Guidelines ने क्लियरली बताया है कि अगर आपको ये मैंडेटरी करना पड़ेगा, अपना यहाँ पे टोकनाइज आपको SECURE करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे फ्रॉड बहुत ज़्यादा होते रहते हैं और आपको ये कार्ड का डिटेल्स, फिजिकल नंबर वगैरह, एक्सपायरी, सी नंबर बार बार रिपीटली यहाँ पे फिल करना पड़ता है। अब आपको वो टेंशन ख़त्म करनी है तो आपको कार्ड को सिक्योरिटी मिल जाएगा गाइस। ये थी RBI की Guidelines, आई होप आपको समझ में आ गई होगी। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको इनको प्रॉपरली रीड करना है और उसके बाद इनको एक्सेप्ट और प्रोसीड पे क्लिक कर देना है गाइस। यहाँ पे क्लिक करेंगे हम, यहाँ पे हमने क्लिक कर लिया, आप देखिए यहाँ पे पेमेंट हो रहा है, दो रुपये का पेमेंट हो जाएगा गाइस। उसके बाद देखेंगे हम यहाँ पे हमारे पास अभी हमारे पास जो टोकन आया है, क्योंकि हमें पेमेंट करना है तो हमें एच डी एफ सी का जो हमारे पास CREDIT CARD है तो टोकनाइज यहाँ पे हो गया है। अब हमारा पेमेंट हो जाएगा दो रुपये का। उसके बाद हम देख सकते हैं यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे हमारा कार्ड सिक्योर हो गया है। ये देख सकते हैं आप क्लियरली यहाँ पे देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे प्रॉपरली दिख रहा होगा आपको। ये हमारे पास मैसेज है, your card is now secure as per RBI guidelines. तो यहाँ पे दो रुपये का यहाँ पे देख सकते हैं आप डिडक्शन हमें हो रहा है, दो रुपये का डिडक्शन हो गया है गाइस। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लियरली आप हमने आपको दिखाया है गाइस यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ ये देख लीजिए गाइस। गाइस हमने बिल पे तो कर ली है, यहाँ पे सिक्योर कार्ड कर लिया। अब आपको क्या काम करना है, आपको जाना है Rewards में, जो आपकी एप्लीकेशन की मेनू आपको मिल जाएगा गाइस। यहाँ पे देख सकते हैं आप क्लियरली यहाँ पे ड्रॉप डाउन में आपको मेनू यहाँ पे आपको दिख रहा होगा गाइस। यहाँ पे क्लियरली आपको दिख जाएगा गाइस। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखता है बॉटम लाइन में आपको दिखता है, यहाँ पे होम कार्ड जो हमें बॉटम लाइन में आपको यहाँ पे Rewards का सेक्शन दिख रहा है, Rewards पे क्लिक करेंगे आप गाइस। तो Rewards पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे जाना है, यहाँ पे आपको जाना है, कहाँ पे ऑप्शन में जाना है, यहाँ पे आपको जाना है CASHBACK Rewards में आपको जाना है गाइस। यहाँ पे आपको क्लियरली मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ पे आपको इस वाले सेक्शन में जाना है, CASHBACK रिवार्ड वाले सेक्शन में जाएंगे आप गाइस तो आपको पास ये CASHBACK रिवार्ड आपको यहाँ पे दो ऑफर, यहाँ पे ऑफर मिल जाएगा। ये देख सकते गाइस, ये वाला ऑफर ये भी अनलॉक हो गया है, ये भी अनलॉक हो गया है, ये अनलॉक हो गया है। Cashback for securing card, securing card के लिए एक CASHBACK अनलॉक हो गया। यहाँ पे क्लेम नाउ पे हम क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको क्लियरली इन्होंने बताया था कि आपको एक थाउजेंड तक आपको यहाँ पे वन थाउजेंड तक आपको CASHBACK मिल सकता है अगर आप अपना कार्ड SECURE करोगे गाइस। तो अब हम क्लेम नाउ पे क्लिक करेंगे, देखेंगे हमें क्या मिलेगा यहाँ पे गाइस।
तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे आपका, यहाँ पे हम इसको ड्रॉप डाउन करेंगे, यहाँ पे हमें देखेंगे SECURE CREDIT CARD, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं हमें कितना मिलेगा गाइस। तो यहाँ पे हमने ड्रॉप डाउन पे क्लिक कर लिया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमें यहाँ पे फाइव रुपीज़ का CASHBACK मिला है गाइस, ज़्यादा नहीं मिला है हमें। यहाँ पे हमारे पास पाँच रुपये का CASHBACK हमें मिल चुका है। ये आपको कोई गारंटेड नहीं है आपको कितना मिलेगा, बट यहाँ पे अप टू वन थाउजेंड आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे फाइव रुपीज़ का CASHBACK हमें मिल चुका है गाइस। अकॉर्डिंगली आप अपना अपना चेक करेंगे। उसके अलावा हमारे पास एक और ऑफ़र थी, हम उसको भी चेक करेंगे जो हमें क्लेम कर लिया है। तो यहाँ पे देखेंगे हमने ये ऑफ़र भी अनलॉक हो चुकी है, तो इस पर भी हम क्लिक करेंगे, देखेंगे यहाँ पे क्या मिलेगा। अनलॉक्ड ये वाला भी है, तो यहाँ पे भी इस पर क्लिक करेंगे, देखेंगे क्लेम नाउ पे हम क्लिक करेंगे गाइस। ये देखिए वन थाउजेंड, इस पर भी हमें ड्रॉप डाउन ऐसे क्लिक कर लेना है। देखते हैं यहाँ पे हमें कितना मिलता है। तो यहाँ पे हमें फिफ्टी सिक्स का CASHBACK मिला है गाइस। यहाँ पे फिफ्टी सिक्स रुपीज़ का CASHBACK मिल चुका है गाइस। ये देखिए हमारे पास मैसेज भी आ रखी है, फिफ्टी सिक्स का CASHBACK आपको मिल रहा है गाइस। यहाँ पे आपको क्लियरली दिख रहा होगा फिफ्टी सिक्स का CASHBACK मिला है गाइस। आई होप आपको चीज़ें समझ में आ गई होगी कैसे आप CASHBACK क्लेम करेंगे गाइस। जैसे भी आप कोई ट्रांजैक्शन करते हैं तो अगर आपको अब यहाँ पे रेफ़र करना है तो आपको वन थाउजेंड तक आपको CASHBACK मिल सकता है गाइस। अकॉर्डिंगली आप अपना अपना यहाँ पे ऑफर चेक करेंगे। आई होप आपको जो है चीज़ें समझ में आ गई। तो गाइज़ ये था important update regarding the CRED application cashback offer के रिगार्डिंग था। तो यहाँ पे tokenization के रिगार्डिंग आपको सबको पता चला। कोई क्वेश्चन रहेगा तो कमेंट्स में ज़रूर शेयर करेंगे गाइस। बाकी मिलते हैं दूसरे वीडियो पार्ट में कुछ नए इंपॉर्टेंट अपडेट लेकर। चैनल को गाइस ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा। चलो गाइस मिलते हैं दूसरे वीडियो पार्ट में अपडेट लेके, तब तक के लिए गुड बाय, खुदा हाफिज़, take care and bye bye.